अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे जी। आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट और आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़ेदार aloo qeema. तो वीडियो को फुल वॉच करना, बहुत आसान रेसिपी के साथ हम बनाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप लोगों ने एक देगची में six to seven tablespoon oil के ले लेने हैं। जब ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए, इसके अंदर एक बड़ा चम्मच आप लोगों ने चॉप हुआ लहसुन ऐड कर देना है। लहसुन जब हल्का सा ब्राउन हो जाए, इसके अंदर हाफ अनियन बारीक कटी हुई वो ऐड कर देंगे। अब इन दोनों चीज़ों को हल्का सा ब्राउन करके इसके अंदर हम आप लोगों ने कीमा ऐड कर लेना है। कीमा जो है वो बीफ भी ले सकते हैं, मटन यूज़ कर सकते हैं, चिकन का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो कीमा है वो मैं चिकन का यूज़ करूँगी। जब आप इसके अंदर कीमा डाल देंगे, फिर आपने जी दो अदद टमाटर लेकर उसको हाफ कट करके इस तरह से इसमें ऐड कर देना है। यहाँ पे हमने टमाटर जो है वो ऐड कर दिए हैं। अब आपने इसको किसी भी कपड़े से पकड़ के फिर इसके अंदर इस तरह से इसको हिला देना है। चम्मच आपने इसमें नहीं हिलाना। अब आपने इसको पाँच मिनट के लिए कवर कर देना है। जब आप इसको पाँच मिनट के लिए कवर करेंगे, फिर आपने इसको इस तरह से हिलाना है। ठीक है, इसके अंदर हम चम्मच बिल्कुल नहीं हिलाएंगे ताकि जो स्टीम है इसके अंदर वो इसी में ही रहे और टमाटर जो है वो अच्छे से गल जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से इसका छिलका जो है वो आसानी से रिमूव हो रहा है। ये देखें, अब हम टमाटर के जितने भी छिलके हैं इसमें सबको निकाल लेंगे। इसमें से आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसके अंदर आपने वन टेबलस्पून नमक ऐड करना है, वन टेबलस्पून इसके अंदर रेड चिली, वन टेबलस्पून इसके अंदर चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून इसके अंदर मैं और जो है वो रेड चिली ऐड कर रही हूँ, हाफ टी स्पून इसके अंदर धनिया पाउडर ऐड करेंगे, वन टीस्पून इसके अंदर आपने चिकन पाउडर, वन टेबलस्पून इसके अंदर गार्लिक पाउडर ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के इसको पाँच से दस मिनट के लिए आप लोगों ने दम पे रख देना है। यहाँ पाँच मिनट हो चुके थे और यहाँ पे जो कीमा है वो हमारा अच्छे से पक रहा है। अब आपने इसकी अच्छे से भुनाई कर लेनी है। टमाटर जो है उसको इस तरह से इसमें मिक्स कर लेना है। तो अगर जब तक मैं इसकी भुनाई कर रही हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को करते जाएँ सब्सक्राइब। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना। और यहाँ पे हाफ टी स्पून आपने इसके अंदर ज़ीरा ऐड कर देना है। ज़ीरा ऐड करने के बाद आपने इसको पाँच मिनट के लिए दम पे रखना है। जब तक हमने इसको दम पे रखा है, यहाँ पे जी आप लोगों ने ले लेना है एक प्यारा सा पैन। उसके अंदर आपने three to four tablespoon oil के डाल देने हैं। फिर उसके अंदर आपने तीन बड़े प्याज जो हैं इस तरह से बारीक कट करके ऐड कर देने हैं। यहाँ पे आप लोगों ने जी प्याज को हल्का सा ब्राउन कर लेना है। ये कीमा बहुत टेस्टी बनता है, आप लोग भी एक दफ़ा इसको ज़रूर ट्राई करना। जब प्याज आप लोगों का हल्का सा ब्राउन हो जाए ना इस तरह का, फिर आपने दो अदद आलू लेके उनको इस तरह से कट कर लेना है और इसको हम प्याज में ऐड करके आलू और प्याज दोनों को फ्राई कर लेंगे। जब आप आलू और प्याज दोनों को फ्राई कर लेंगे, हाफ टी स्पून ज़ीरा फिर इसके अंदर ऐड करेंगे। यहाँ पे ऐड करने के बाद आपने कर लेनी है इसकी अच्छे से मिक्सिंग।
ठीक है, तो यहाँ पे आपने इसको जब अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर आपने इसको कीमे के अंदर ऐड कर देना है। तो यहाँ पे हमारा जो कीमा था इसकी अच्छे से भुनाई हो चुकी है, थोड़ा सा इसके अंदर पानी है वो भी इसको खुश्क कर लेंगे हम। तो अब जो हमने प्याज और आलू जिसको हमने फ्राई किया था वो इस कीमे के अंदर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे अपने पैन को अच्छे से साफ़ कर लेना है। हमने इसको इसके अंदर ऐड कर दिया है। अब आपने इसको अच्छे से कीमे के अंदर मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसको हम पाँच से दस मिनट के लिए दम पे रखेंगे ताकि आलू जो है वो अच्छे से गल जाएं। तो फाइनली यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके थे और मज़ेदार सा हमारा फ्राई आलू प्याज कीमा तैयार हो चुका है। तो यहाँ अब आप देख सकते हैं। अब आपने इसके अंदर one teaspoon black pepper add कर देनी है, फिर थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया के बाद इसके अंदर हम थोड़ा सा अदरक और थोड़ी सी हरी मिर्चें, ये सब चीज़ें डालने के बाद आपने कर लेनी है इसकी अच्छे से मिक्सिंग। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार हमारा aloo qeema तैयार हो चुका है। अब हम इसको किसी बाउल में डाल के सर्व करते हैं। तो यहाँ पे हम इसको एक बाउल में डाल लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कितने मज़े का हमारा फ्राई aloo qeema तैयार हो चुका है। आप लोग भी एक दफ़ा इसको ज़रूर ट्राई करना और अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना। ओके जी, अब नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।